नमस्कार आप देख रहे हैं ब्रेकिंग न्यूज चक्रिधरपुर। कि हमारी केंदर की सरकार ने इस बजट में सभी वर्गों के लिए भरपूर स्रजन करने के लिए नौ प्रात्मिक्ताओं के संबंद में सतक्त परिकल्पनाओं के बारे में बताया गया है। केली बार रोजगार पाने वाले करमचारियों को एक महीने कावेतन तीन किस्तों में 15,000 रुपई दिया जाना है। जिससे 220 लाग युवाओं को लाब मिलेगा। युवाओं को अतरिक्त रोजगार का प्रोचसाहन कामकाजी महिलाओं की होस्टलों, शिशुग्राओं की स्थापना महिला विशिष्ट कोसल प्रसिक्षन का रिक्रम। पांच वर्ष में 20 लाग युवाओं का प्रसिक्षन के लिए 1,000 और द्योगिक प्रसिक्षन सस्थानों का उन्नायन। आज केंद्र के द्वारा जो बजट पेस किया है। इस बजट में आदर्णीय पर्दानन्तरी श्री नरेंद्र भाई मोधी जी ने अपना तीसरा कारेकाल के लिए उन्हें पूर्ण भॉमत निमा। और इस तीसरे कारेकाल में आदर्णीय मोधी जी ने जो बजट देश को समर्पित किया है। उसमें सभी वर्गों को साथ लेकर चलने का उन्होंने काम किया है और भार्तिय जनता पार्टी जो कहती है कि सबका साथ सबका विकास उसी को पूर्ण करते हुए इस बजट में भी गरीब महिलाएं युवा और अन्दाता को बिसेश रूप से इसमें ध्यान रखा गया है और इस बजट में कई ऐसे बिंदू है कई ऐसे मैं तो पूर्ण विसे हैं जो जिनको आपके माध्यम से माज स्प्रे से यह मैं कहना चाहेंगे इसमें मुख्य रूप से क्रिसी और उत्पाध को लेकर के है रोजगार कौसल प्रसिक्षन को लेकर के है समावेसी मानव संसादन विकास और समाजिक न्या हैं, वी निर्माण और सेवाइं हैं, सहरी विकास कैसे हो यह सुनिष्चित किया गया है, उर्जा सुरक्षा है, इंफ्रेस्ट रेक्टर है, नवचार, अनुसंधान और विकास है और सबसे मेत्वपूर्ण जो अगली पीडी को कैसे सुधार किया जाए अगली पीडी के लिए क्या कार्य किया जाए एक दूर द्रिष्टी लेते हुए ये इस बजट को पेस किया गया है मैं जारकंड के संदर्व में मुख्य रूप से कहना चाहूंगी कि आदर्णिय मोदी जी ने जारकंड पर जिस तरह से विसेश रूप से ध्यान दिया है ये बहुत बड़ी बात क्योंकि हमारा ये जारकंड परदेश आदिवासी बहुल छेतर है और यहां के आदिवासियों के लिए कई योजनाएं वो चला रहे हैं जनजातिय कार्यमंत्राले के द्वारा जनजातिय समू की समाजिक आर्थिक स्थिति में सुधार करने के लिए हम जनजातिय बहुल गाओं और अखांशी जिला जिसमें ये सिंभूम भी है कि सभी जनजातिय परिवारों का पून कवरिज करते हुए परदान मंत्री जनजातिय उन्नत ग्राम अभियान की सुरुवात होगी इसके तहट इसमें 63,000 गाओं सामिलोंगे जिसमें पांच कड़ोर जनजातियों को सीधा लाप होगा और इसके साथ ही केंडर सरकार बिहार जारकन पश्चिम बंगाल उडिसा और आंद्र परदेश को समलित करते हुए देश के पुर्वी छेत्र के चहुमुखी विकास के लिए पुर्वदय नामक योजना तयार की है इस योजना में मानव संसाधन विकास